आज हम बात कर रहे हैं yes bank की। yes bank के लिए दो बहुत बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है। जैसे कि आपको पता ही होगा, yes bank के लिए जो सबसे बड़ी उसकी प्रॉब्लम है, उसका सरदर्द है, वो है उसका एनपीए, बैड लोन है, वही उनकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है और उसके निपटारे के अब अंतिम घड़ी आ चुकी है। जल्द ही उससे निपटारा हो जाएगा और पूरी तरह से एनपीए फ्री होके yes bank आगे बढ़ सकती है। दूसरी तरफ उनके लिए एक और बड़ा जो टेंशन है वो है फंड की, क्योंकि आपको पता ही होगा yes bank डूब चुकी थी, फिर से आरबीआई ने इसकी कमान संभालने को दी थी एसबीआई के हाथों में। अब yes bank के लिए वो टेंशन भी खत्म होने वाला है, एक बड़ा फंड आने वाला है yes bank में। तो दोनों जो चिंता है उनसे अब मुक्ति मिलने वाली है yes bank को। तो क्या आने वाले समय में yes bank में ज़बरदस्त तेजी आ सकती है? एक और अच्छी खबर ये निकल के आ रही है कि yes bank का स्टॉक फिर से अपनी बुक वैल्यू के आसपास आ चुका है। तो क्या जल्द ही बड़ी तेजी बन सकती है? क्या यही मौका है जब हमको yes bank को इन्वेस्टमेंट कर लेना चाहिए? वैसे तो अगर आप देखें तो बहुत सारी पॉजिटिव बातें लगातार बन रही है और लगातार स्टॉक सुर्खियों में और वॉल्यूम में भी बहुत ही शानदार बढ़ोतरी हो चुकी है। आप देख सकते हो कि टॉप फाइव में फिर से स्टॉक लगातार बना हुआ है। तो क्या ये आने वाले समय में एक बड़ी पॉजिटिव ट्रिगर की तरफ इशारा कर रहा है? तो इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी बाजार शुरू है, लगभग एक बजे के आसपास का टाइम है। अगर हम yes bank की आज बात करें तो स्टॉक ओपन हुआ 13.35 पर, लो बना 13.30 का और हाई है 13.55 का। फिलहाल 13.45 पर स्टॉक है, जहाँ पे 0.75% की हमें तेजी देखने को मिल रही है। अगर हम बाजार की बात करें तो निफ्टी 50 आज 16,314 के स्तर पर, जहाँ पे 0.22% की तेजी है, तो थोड़ी सी तेजी बाजार में है। इस दबाव के पीछे वजह है यहाँ पे इंडियन रुपी जो अभी भी 80 के स्तर पर बना हुआ है और इसी वजह से ज़्यादा टेंशन हो रही है। जो बाहर के इन्वेस्टर है वो लगातार इस वजह से थोड़ा अपना पैसा भी निकाल रहे हैं, क्योंकि हमारा रुपीज़ लगातार पिट रहा है और थोड़ा सा बाजार के लिए चिंताजनक बात है। लेकिन क्रूड ऑयल की प्राइस जो नीचे आई है वो थोड़ी सी बाजार के लिए राहत भरी खबर निकल के आ रही है। निफ्टी बैंक की बात करें तो फिलहाल 35,574 के स्तर पर है, जहाँ पे 0.61% की तेजी देखने को मिल रही है। निफ्टी पीएसयू बैंक 2699 के स्तर पर, जहाँ पे 1.49% की शानदार तेजी है। तो सरकारी बैंकों में आज जबरदस्त करंट है। निफ्टी प्राइवेट बैंक की बात करें तो 17,953 के स्तर पर, जहाँ पे 0.51% की तेजी है, लगभग आधा प्रतिशत की तेजी है। और प्राइवेट बैंकों के मुकाबले yes bank में हमें थोड़ी तेजी अच्छी देखने को मिल रही है। अगर देखें तो वॉल्यूम के मामले में पूरे बाजार में नंबर 3 पे है स्टॉक, जो अच्छी बात है। यहाँ पे अच्छी खासी खरीदारी हो रही है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो yes bank के लिए जो सबसे बड़ी चिंता है उसके फंड रेजिंग की, वो फाइनल स्टेज पे पहुंच चुका है। यानी कंपनी कार्लाइल और एडवेंट से करीब 1 अरब डॉलर की फंडिंग करने जा रही है कंपनी, ये फाइनल स्टेज पे पहुंच चुकी है। तो यहाँ पे जो अपडेट निकल के आ रही है उसके हिसाब से 1 अरब डॉलर की फंडिंग के लिए अंतिम चरण में पहुंच चुका है yes bank. Yes bank ये funding private equity firm Carlyle और एडवेंटेड इंटरनेशनल के माध्यम से जुटा रहा है। फिलहाल इनके बीच अंतिम चरण की बातचीत चल रही है।
और ये जो पैसे लगाएगी ये कंपनी, इसके बदले में उनको 10% की हिस्सेदारी मिलने वाली है yes bank के अंदर। यहाँ पे जो कंपनियों की तरफ से डिमांड की गई है कि जो कार्लाइल और एडवांटेज है वो भी yes bank के बोर्ड में एक एक सीट चाहते हैं, वो भी अपनी हिस्सेदारी चाहते हैं। और इसके लिए आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन यानी एओआई में बदलाव भी किया गया, यानी उनको भी बोर्ड मेंबर की जगह मिलेगी, एक एक सीट उनको दी जाएगी। yes bank अपने लिए फंड उस समय जुटा रही है जब ऑलरेडी उन्होंने एआरसी की डील को भी पूरा कर लिया है, जल्दी उनके एआरसी का गठन भी होने वाला है। एआरसी के लिए जो बोली है वो जेसी फ्लावर्स ने जीती है और एआरसी में हिस्सेदारी 20% yes bank की भी होगी जो एआरसी का गठन होगा। और आरबीआई की तरफ से इसकी मंजूरी ऑलरेडी मिल चुकी है। yes bank इसमें अपना 48,000 करोड़ रुपीज़ का जो बैड लोन है वो ट्रांसफर करने वाला है। एक तरह से देखें तो yes bank में अब फिर से कॉन्फिडेंस पैदा हो गया है। उसके पीछे वजह यह है कि जो फॉरेन इन्वेस्टर फंड है वो भी यहाँ पे निवेश कर रहे हैं। और साथ में अगर आप देखें तो पिछले दिनों एचडीएफसी बैंक और आईसीआईसीआई बैंक ने भी कह दिया है कि जो उनकी लॉक इन पीरियड के अंदर जो उनकी इक्विटी है, जो हिस्सेदारी है, वो उसको नहीं बेचने वाले, यानी लॉक इन पीरियड खत्म होने के बाद भी एचडीएफसी बैंक और आईसीआईसीआई बैंक यहाँ पर बने रहेंगे। इसका मतलब यह है कि उनको भरोसा हो चुका है कि आने वाले समय में yes bank बहुत कुछ अचीव कर सकती है और आने वाले समय में यहाँ पे निवेश को वो सुरक्षित समझ रहे हैं और इसीलिए यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो एक तरह से देखें तो बहुत ही बड़ा पॉजिटिव ट्रिगर है yes bank के लिए। और जो रिटेल इन्वेस्टर जो लगातार डर रहे उनको एक अब सबक मिल सकता है कि जो उनका इन्वेस्टमेंट है वो बिल्कुल यहाँ पे सुरक्षित है। यहाँ पे जो फॉरेन इन्वेस्टर आए, जिसमें आप देखें कार्लाइल और एडवांटेज, उन्होंने दो शर्तें रखी थी। एक तो ये कि जो मौजूदा बैड लोन है इसको ख़त्म करने के लिए एआरसी के माध्यम से इसका निपटारा किया जाए। दूसरी एक और शर्त थी कि जो बोर्ड मेंबर्स है उनमें उनकी भी जगह दी जाए। तो ये दोनों शर्तों को yes bank ने माना है। एआरसी का गठन हो रहा है, साथ में इनको जो इनकी नियुक्ति अभी हो जाएगी उसके लिए प्रावधान किया जा रहा है। तो आप देख सकते हो कि जो उनकी शर्तें थी उसको पूरा किया जा रहा है। अब यहाँ पे जो लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रही है, एमडी और सीईओ प्रशांत कुमार की तरफ से कल बयान दिया गया है कि जो नई एआरसी का गठन हो रहा है उसमें 20% की स्टेक yes bank लेगा और इसके लिए yes bank 350 करोड़ रुपीस का निवेश करने जा रहे हैं उसके अंदर, क्योंकि बीस प्रतिशत की हिस्सेदारी yes bank की होगी और उसके लिए वो भी 350 करोड़ रुपीस का निवेश करेंगे और इसके माध्यम से करीब 48,000 करोड़ रुपीस का जो बैड लोन है उसका निपटारा किया जाएगा। साथ में उनका कहना है कि yes bank करीब वन अरब डॉलर का एक नया निवेश भी जुटाने जा रहे हैं और जिसके माध्यम से जो उनका वर्तमान में जो बैंक का जो इक्विटी अनुपात है वो साढ़े ग्यारह प्रतिशत है, वो फंड जो नया निवेश आएगा उसके बाद में वो फोर्टीन परसेंट हो जाएगा। प्रशांत कुमार का कहना है कि इस समय बाजार की स्थिति अच्छी नहीं है, बाजार अनुकूल नहीं है, उसके बावजूद भी इसी साल हम कोशिश करेंगे हमारा जो बैड लोन है उसका भी निपटारा कर ले और जो हमारा एनपीए वो घटकर फिर दो प्रतिशत पर रह जाएगा जो फिलहाल में फोर्टीन परसेंट है। तो एक तरह से जीरो एनपीए की तरफ बढ़ रहे हैं, पूरी तरह से बैड लोन से क्लियर करने की कोशिश है और ये इसी साल करने की पूरी संभावना है, ये प्रशांत कुमार का कहना है। एक और अच्छी जो खबर निकल गया, ऑलरेडी हमने कल भी डिस्कस किया था कि एसबीआई अपनी स्टेक भी नहीं बेचने वाली, जो 26% की स्टेक है वो उन्होंने बेचने से फिलहाल अपना जो फैसला था उसको टाल दिया है।
तो आप देख सकते हो एक के बाद एक अच्छी खबर निकल के आ रही है। पहले आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक ने इनकार किया कि वो भी अपनी जो है स्टेक है उसको लॉक इन पीरियड के बाद भी नहीं बेचेंगे। अब यहाँ पे एसबीआई की तरफ से भी फैसला किया गया है कि जो 26% की उनकी हिस्सेदारी है वो उसको बना रखेंगे, यानी लॉक इन पीरियड के बाद उसको नहीं बेचने वाले। तो आप देख सकते हो कि ये बहुत सारे पॉजिटिव अपडेट है जो लगातार yes bank में निकल के आ रही है। एसबीआई के चेयरमैन दिनेश खारा की तरफ से जो बयान आया है, उनका कहना है कि जब तक बाजार की स्थिति नहीं सुधरी तब तक वो जो नया ऐप उनका आईपीओ लाने वाले थे एसबीआई का वो भी नहीं लाएंगे और साथ में yes bank के अंदर जो हमारी स्थिति है उसको वैसे ही रखेंगे। हम yes bank में भी अपनी निवेश को नहीं निकालने जा रहे और आने वाले समय में क्या डिसीजन लेना वो समय के बाद में देखा जाएगा। लेकिन फिलहाल जो एट प्रेजेंट जो डिसीजन लिया गया है एसबीआई की तरफ से वो ये है कि वो बने रहेंगे yes bank में। तो ये जो सारी बातें इस तरफ इशारा करिए कि आने वाले समय में yes bank में बहुत ही ज़बरदस्त तेजी आने वाली है और इस समय ये आपको अपनी बुक वैल्यू के आसपास मिल रहा है, यहाँ पे आपको बिल्कुल खरीदारी कर लेनी चाहिए। अगर हम yes bank की सेहत को देखें तो इनका रिवेन्यू हर क्वार्टर में बढ़ रहा है, प्रॉफिट भी बढ़ रहा है। मार्च 2021 की बात करें तो बैंक को 4506 करोड़ रुपीस का रिवेन्यू मिला था। जून 2021 में 5423 करोड़ रुपीस का रिवेन्यू, सितंबर 2021 में 5463 करोड़ रुपीस का रिवेन्यू जनरेट किया बैंक ने और दिसंबर 2021 में रिवेन्यू बढ़कर 5664 करोड़ रुपये तक पहुंचा और मार्च 2022 में बैंक का रिवेन्यू 5873 करोड़ रुपये तक पहुंचा। तो आप देख सकते हो हर क्वार्टर में बैंक का रिवेन्यू बढ़ रहा है। अब प्रॉफिट की बात करें तो मार्च 2021 में बैंक को बड़ा लॉस हुआ था 3791 करोड़ रुपीज़ का और इसके पीछे वजह थी प्रोविजन जो कोरोना की वजह से किया गया था। लेकिन जून के बाद में बैंक लगातार प्रॉफिट में आई। जून 2021 में 204 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ, जो सितंबर 2021 में बढ़कर 223 करोड़ रुपीज़ तक पहुंचा और दिसंबर आते आते बैंक का प्रॉफिट 266 करोड़ रुपये तक पहुंचा और मार्च 2022 में बैंक को 372 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ। तो आप देख सकते हो कि हर क्वार्टर में कंपनी लगातार प्रॉफिट में बैंक, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे निवेश किया जा सकता है। अच्छी बात यह भी है कि कम्युनिटी सेंटिमेंट भी स्टॉक के साथ बना हुआ है। 92% बाय की कॉल है, 7% सेल की कॉल है, 1% होल्ड की कॉल है। इसका मतलब 100 में से 93% लोग इसको लेना पसंद कर रहे हैं। यहाँ पे एक बार पिवट लेवल को भी चेक कर लेते हैं। यहाँ से अगर स्टॉक गिर जाता है तो 13.23 का फर्स्ट सपोर्ट है, ये सपोर्ट टूटा तो 13.12 तक स्टॉक जाएगा और नीचे गया तो फिर 12.98 तक जा सकता है। तो फिलहाल तो स्टॉक बुलिश जोन में दिख रहा है क्योंकि तेजी के साथ खरीदारी लगातार पॉजिटिव अपडेट भी निकल के आ रही है। अब ऊपर की तरफ मूव करने पे 13.48 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है जो बिल्कुल इसके आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है क्योंकि आज इसने इसको ब्रेक भी किया ऑलरेडी। सेकंड जो रेजिस्टेंस है वो है 13.62 का, इसको पार करते ही 13.73 का स्टॉक जा सकता है, यानी 14 के आसपास जाने को स्टॉक तैयार है। तो बिल्कुल डरे बिना इसमें खरीदारी करें। आने वाले समय yes bank आपको बहुत ही अच्छा रिटर्न दे सकती है और जिस तरह से एआरसी के गठन की तैयारी पूरी तरह से हो चुकी है, एक बड़ी फंड रेजिंग भी होने वाली है, तो कुल मिला के सारी टेंशन खत्म होने वाली है yes bank की। और वैसे भी काफ़ी एनपीए उन्होंने रिकवर भी कर लिया है, लगातार एग्रेसिव तरीके से एनपीए रिकवर भी हो रहा है, तो सेहत सुधरने वाली है yes bank की, तो निवेश को बनाए रखें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.